देखो 3 नंबर क्वेश्चन देखो, साधारण ब्याज का क्या कहता है कि 3 वर्ष के लिए साधारण ब्याज की दर कितनी है, 6%। अगले 4 वर्ष के लिए साधारण ब्याज की जो दर है वो 7% है और 7 वर्ष से आगे कितना है, 7.5 वर्ष है। एक आदमी, ठीक है, 18,800 रुपये कितने 11 वर्ष के लिए निवेश करता है, तो साधारण ब्याज ज्ञात कीजिए पूछा है। ठीक है, 3 वर्ष के लिए, 3 ईयर के लिए कितना है, 6% है, तो कितना हो जाएगा 3 6 18। ठीक है, 4 वर्ष के लिए, 4 ईयर के लिए, ठीक है, 4 वर्ष यानी 4 ईयर के लिए कितना है, 7% है, यानी 7 चौक कितना हो जाएगा, 28। अब क्या कहता है, और 7 वर्ष से आगे टोटल कितने हैं, 11 वर्ष। ठीक है, उसमें से 4 वर्ष हो गया, 3 वर्ष हो गया और टोटल कितने, 11 वर्ष। ठीक है, और 7 वर्ष हो गया तो कितना बच गया, 4 वर्ष। तो लास्ट के कितने बच गए, 4 वर्ष के लिए जो साधारण ब्याज की दर है वो कितनी है, 7.5 है। ठीक है, अब 4 गुना में 7.5 करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका 30। ठीक है, 4 गुना में 7.5 बराबर 30। इन सभी को जोड़ लो तो 8 और 8 16 और 3 2 5 और 1 6 और 1 7, यानी जो सभी 11 साल के लिए जो रेट हो गई अलग अलग वर्ष हमने कैलकुलेट किया तो कितनी होगी, 76%। अब एक आदमी ने कितना 18,800 रुपये, ठीक है, और 76% के हिसाब से बटे में 100% निकालेंगे, 2 0 से 2 0 कट गया। ठीक है, अब देखो, अब गुना करो, यानी 188 की गुना 6 से करो, जो 76 से करो। अब 76 से करेंगे, अब 8 6 48। अब इकाई का अंक देखो 8 किस में है, किस में है, सिर्फ ए ऑप्शन में। तो ए ऑप्शन क्या है आपका, बिल्कुल सही उत्तर है। आगे देखो।